दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं फ्लिपकार्ट पे सेल चल रही है और बहुत सारे यूज़र यहाँ पर ईएमआई पे सामान खरीदना चाहते हैं। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि आप कोई भी प्रोडक्ट नो कॉस्ट ईएमआई पे किस तरह से बाई करेंगे। सबसे आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको स्मार्टफोन बाई करना है वो भी कर सकते हैं, आपको वॉशिंग मशीन बाई करनी है वो भी कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप कोई और प्रोडक्ट बाई करना चाहते हैं वो भी ईएमआई पे कैसे करेंगे ये जानने के लिए बस ये वीडियो कंप्लीट आपको देखना होगा। और एक बात दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं जो तरीका आपको दिखाऊंगा बाई करने का, ये तरीका बहुत ईजी है। अगर आपके पास दोस्तों H D F C bank credit card नहीं है या फिर कोई और क्रेडिट कार्ड आपके पास नहीं है तो भी आप बाई कर सकते हैं। लेकिन करेंगे कैसे ये जानने के लिए ये वीडियो आपको देखना होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ दोस्तों मैंने फ्लिपकार्ट अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लिया है। अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पर ऑनलाइन ईएमआई बाय करना है तो उसका नाम आप पहले यहाँ पर सर्च कर लेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ स्मार्टफोन यहाँ पर बाय करके ईएमआई पे। तो स्मार्टफोन मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो भी प्रोडक्ट आपको बाय करना है ईएमआई पे फ्लिपकार्ट पे, उसका नाम बस आप सर्च कर लें, उसे सिलेक्ट कर लें। जैसे मैं आप करके दिखाऊंगा सेम इस तरह से आप किसी भी प्रोडक्ट को ईएमआई पे बाय कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट वाले मोबाइल फ़ोन को सिलेक्ट करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इसकी जो प्राइस है दोस्तों ये है यहाँ पर दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और इकतीस परसेंट हमें यहाँ पर दोस्तों अभी के टाइम में ऑफ देखने को मिल रहा है। और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है buy for EMI with SBI credit card. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं S B I credit card option आपको मिल रहा है। यहाँ पर आपके सामने और भी बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, लेकिन बात आती है नो कॉस्ट ईएमआई की कि नो कॉस्ट ईएमआई पे हमें इसे बाय करना है। तो बाय करने के लिए नीचे आप देखेंगे लिखा हुआ है नो कॉस्ट ईएमआई फ्रॉम, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों यह आपके सामने वो ईएमआई कार्ड आएंगे जिस पे नो कॉस्ट ईएमआई पे आप इसे यहाँ पर बाय कर सकते हैं। जैसे कि एक्सिस बैंक है, HDFC bank credit card है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, अमेरिकन एक्सप्रेस है, अमेजोन पे है और भी बहुत सारे अदर क्रेडिट कार्ड यहाँ पर शो हो चुके हैं जहाँ पर आप नो ईएमआई कॉस्ट पे इसे बाय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी के टाइम में अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक करा है तो आपके पास इनमें से कोई भी ईएमआई कार्ड नहीं होगा। लेकिन अभी के टाइम में आपको एक ईएमआई कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है दोस्तों Bajaj Finserv EMI card. ये ईएमआई कार्ड की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस ईएमआई कार्ड को हम कैसे अप्लाई करेंगे। दोस्तों इस ईएमआई कार्ड को आप ले सकते हैं इंस्टेंट। इंस्टेंट आप इस ईएमआई कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं और जो लिमिट आपको मिलेगी उसे आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इस ईएमआई कार्ड के लिए अप्लाई करा, लाख पैंतीस हज़ार रुपये की लिमिट यहाँ पर मिल गई है, जिसे मैं यहाँ अभी के टाइम में फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे शॉपिंग करने के लिए यूज़ कर सकता हूँ। मेरे फ्रेंड ने भी दोस्तों इस ईएमआई कार्ड के लिए अप्लाई करा, उसे बीस हज़ार रुपये की लिमिट मिल गई है। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों अभी के टाइम में बजाज इंस्टा ईएमआई कार्ड अगर आप अप्लाई करते हैं तो बहुत जल्दी अप्रूवल आपको देखने को मिल जाता है। वैसे इंस्टेंट कार्ड एक्टिवेशन आपको देखने को मिलेगी। ये तो दोस्तों क्लियर हो चुका है कि आपको एक ईएमआई कार्ड चाहिए जब भी आप कुछ भी प्रोडक्ट यहाँ पर इनका ईएमआई पे बाय कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट आपके लिए बजाज फिनसर्व यहाँ पर रहने वाला है। तो पहले बात करते हैं इस ईएमआई कार्ड को अप्लाई कैसे करेंगे, फिर इसकी मदद से शॉपिंग कैसे करेंगे। मैं आपको लाइव कर दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है और वीडियो को लाइक अभी आप कर दें। दोस्तों Bajaj EMI card apply करने के लिए लिंक मैंने आपको दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे आप वहां क्लिक करेंगे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस ईएमआई कार्ड में आपको तीन लाख रुपए तक की लिमिट देखने को मिलेगी, जिसे आप ऑनलाइन शॉपिंग करने में यूज़ कर सकते हैं। और छह रीज़न दोस्तों हैं इस कार्ड को अप्लाई करने के, जैसे कि अगर आप ये कार्ड अप्लाई करेंगे तो 100% डिजिटल प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा। और जैसे कि मैं आपको बताया था कि 30 सेकंड में ही अप्रूवल हो जाएगा, यानी 30 सेकंड का टाइम है ओनली अप्रूवल का। और इंस्टेंट कार्ड एक्टिवेशन आपको देखने को मिलती है। 4000 प्लस लोकेशन इन्होंने कवर भी करी है, 1.5 लाख प्लस इनके पार्टनर हैं और अप टू 60 महीने तक का टाइम आपको मिलेगा। और बात आती है दोस्तों इस ईएमआई कार्ड की मदद से हम कौन-कौन से प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। दोस्तों इस ईएमआई कार्ड की मदद से आप 1 मिलियन प्लस प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं ऑन इजी ईएमआई पे, जैसे कि smartphone, LED TV, fridge, air conditioner, ये बहुत सारे दोस्तों प्रोडक्ट आ चुके हैं जिन्हें आप बाय कर सकते हैं इस ईएमआई कार्ड की मदद से। और ये जो ईएमआई कार्ड है दोस्तों ये इन सब ब्रांड पे एक्सेप्ट है जो आपके सामने दिखाए गए हैं, जैसे कि अमेजोन पे आप बाई कर सकते हैं इस ईएमआई कार्ड की मदद से, फ्लिपकार्ट, विजय सेल्स, क्रोमा, रिलायंस डिजिटल, यहाँ दोस्तों आप इस ईएमआई कार्ड को यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके लिए आपकी एज दोस्तों 21 साल कम से कम होनी चाहिए, जब भी आप ये ईएमआई कार्ड ले सकते हैं। तो इस ईएमआई कार्ड अप्लाई करने के लिए अब आपको एंटर करना होगा अपना मोबाइल नंबर। नीचे आप क्लिक करेंगे गेट it now पे। उसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगी, कॉपी करेंगे, यहाँ एंटर कर देंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। जैसे कि दोस्तों सबसे ऊपर लिखा हुआ है नेम, यहाँ आप एंटर करेंगे अपना फुल नेम जो पैन कार्ड पे है। नीचे आप एंटर करेंगे डेट ऑफ बर्थ जो आपके पैन कार्ड पे है। नीचे अपना पैन कार्ड नंबर एंटर कर देंगे। अगर पैन कार्ड नहीं है तो ये ऑप्शन है, अगर आप एंटर ना करें फिर भी ईएमआई कार्ड मिल जाएगा। नीचे आप देख पाएंगे लिखा हुआ है पिन कोड, पिन कोड आप एंटर करेंगे अपनी सिटी का, या फिर आधार कार्ड के बैक साइड पे जो पिन कोड है वही एंटर कर दें। नीचे आपको अपनी सिटी का है और नीचे सेलेक्ट करना है कि आप सैलरीड हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉई है। जैसे कि अगर आप कहीं पर जॉब करते हैं तो आप सैलरीड सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका अपना बिजनेस है, आपकी कोई दुकान है तो सेल्फ एम्प्लॉय को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जेंडर अपना सेलेक्ट करेंगे कि आप मेल हैं फीमेल है। ये सेलेक्ट करने के बाद क्लिक करेंगे आप सिंपली प्रोसेस पे। तो यहाँ दोस्तों आप देख पाएंगे जिस फ्रेंड का मैं ये ईएमआई कार्ड अप्लाई कर रहा हूँ उसे बीस हज़ार रुपये की लिमिट दोस्तों यहाँ पर ऑफर हो चुकी है। लेकिन उसने मुझसे कहा था कि भाई अगर मुझे एक लाख रुपए की या फिर डेढ़ लाख की लिमिट मिलेगी तो जब भी मैं ये ईएमआई कार्ड लूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब मैं अपने फ्रेंड को ये ईएमआई कार्ड नहीं लुआने वाला, लेकिन जो अप्लाई प्रोसेस है दोस्तों वो बिल्कुल सेम रहेगी, क्योंकि अब मैं आगे की जो प्रोसेस रहेगी अप्लाई की वो अपने डॉक्यूमेंट पे कर कर आपको दिखाऊंगा। तो कभी मेरे पास बाद में आप comment करें कि सर जो पहली बार आपने दिखाया तो बीस की लिमिट मिली, लेकिन आगे जाकर लिमिट इंक्रीज कैसे हो गई, ये comment मेरे पास आ सकते हैं। इस वजह से मैंने आपको इस बारे में पहले ही बता दिया है। तो ये कार्ड लेने के लिए नीचे आपके सामने ऑप्शन आता है प्रोसेस फॉर वेरिफिकेशन का, यहाँ क्लिक करेंगे। अब यहाँ आपके सामने आपकी डिटेल्स आएगी, आपका एड्रेस यहाँ आ जाएगा, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, आपकी प्रोफाइल, ये सब देखने के बाद नीचे लिखा हुआ है कंफर्म, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख पाएंगे नीचे लिखा हुआ है वन टाइम ज्वाइनिंग फीस। ये फीस दोस्तों आपको अगर आप ये ईएमआई कार्ड ले रहे हैं। ये है पाँच सौ निन्यानवे रुपये की वन टाइम ज्वाइनिंग फीस, ये बस आपको एक बार पे करनी है। पे करने के लिए क्लिक करेंगे प्रोसेस फॉर पेमेंट पे। यहाँ क्लिक करने के बाद आप ये पेमेंट कर सकते हैं दोस्तों यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से। तो मैं पेमेंट करने वाला हूँ यूपीआई से। यूपीआई सेट कर लिया है और मैंने यहाँ पर पाँच सौ निन्यानवे रुपये पेटीएम से अपने पे कर दिए हैं। अब यहाँ पर भी सक्सेसफुल हो चुका है। और बात आती है दोस्तों इस इंस्टा ईएमआई कार्ड की। दोस्तों ये अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। इसे एक्टिवेट करने के लिए ई मैंडेट हमें करना होगा। अब ई मैंडेट करने के लिए एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ ई मैंडेट करने के लिए अपनी डिटेल्स फिल करेंगे। जैसे कि अपना बैंक अकाउंट में जो हमारा नाम है वो एंटर करेंगे, बैंक अकाउंट का जो आईएफएससी कोड है वो एंटर करेंगे, बैंक अकाउंट नंबर नीचे एंटर करेंगे, बैंक का टाइप सेलेक्ट करेंगे कि बैंक हमारा करंट है फिर सेविंग है। उस, उसके बाद प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ नीचे हमारे सामने दोस्तों ऑप्शन आते हैं तीन, एक आता है ओटीपी का, एक डेबिट कार्ड का, एक नेट बैंकिंग का। इनमें से एक को सिलेक्ट करेंगे ई मैंडेट करने के लिए। तो मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ डेबिट कार्ड को, तो डेबिट कार्ड पे क्लिक कर देंगे। अगर आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो आप नेट बैंकिंग भी सिलेक्ट कर सकते हैं। डेबिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने ये इंटरफेस आएगा। नीचे हमें एंटर करने हैं डेबिट कार्ड के नंबर, नीचे हमें एंटर करनी है एक्सपायरी एंड वैलिडिटी डेट, और नीचे हमें एंटर करना है सीवीवी नंबर और क्लिक करना है कंटिन्यू पे। ओटीपी हमारे पास आएगी, वो कॉपी करेंगे और यहाँ हम एंटर करेंगे, क्लिक कर देंगे वेरीफाई पे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद मैंडेट दोस्तों हमारा अप्रूवल हो चुका है और सक्सेसफुल हमारा Bajaj insta EMI card activate हो चुका है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं वी कार्ड पे क्लिक कर इसकी डिटेल्स हम देख सकते हैं। और हमें जो लिमिट मिली है दोस्तों यह है एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये की, जिसे मैं यूज़ कर सकता हूँ फ्लिपकार्ट में शॉपिंग करने के लिए। ये सारी लिमिट दोस्तों मैं अब यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ। और हाँ दोस्तों, मैं इस लिमिट का यूज़ कर सकता हूँ अमेजोन पे भी। अब जो भी प्रोडक्ट हमें बाय करना है नो कॉस्ट ईएमआई पे, वो हम यहाँ पर कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों प्ले स्टोर पे आपको आना है और बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और ओपन करना है और इस ऐप में साइन अप करना है मोबाइल नंबर से। उसके बाद ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। नीचे आप देख पाएंगे लिखा हुआ है ईएमआई कार्ड, यहाँ आप क्लिक करेंगे। या क्लिक करने के बाद इसे आपको एक्टिवेट करना है। उसकी डेट ऑफ बर्थ अपनी आप एंटर कर देंगे जो पैन कार्ड पे है, और नीचे क्लिक कर देंगे लिंक ईएमआई कार्ड पे, यानी नीचे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका ईएमआई कार्ड सक्सेसफुल इस ऐप से लिंक हो जाएगा और यहाँ पर जो लिमिट आपको मिली है वो लिमिट आप अपनी यहाँ पर देख पाएंगे और कार्ड आपका एक्टिवेट हो चुका है। अब जो भी दोस्तों सामान आपको बाय करना है ऑनलाइन नो कॉस्ट ईएमआई पे, उसके लिए आपको फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। अगर अमेजोन से बाय करेंगे तो अमेजोन ओपन कर लेंगे, अगर फ्लिपकार्ट से करना है तो फ्लिपकार्ट ओपन कर लेंगे। तो मैंने फ्लिपकार्ट ओपन कर लिया है। मैं चाहता हूँ मोबाइल फ़ोन बाय करना, तो मोबाइल में यहाँ पर सर्च कर लूँगा। सर्च करने के बाद जो मोबाइल फ़ोन है दोस्तों वो काफ़ी सारे हमारे सामने आ जाएंगे। जैसे मैं आपको यहाँ बाय कर दिखा रहा हूँ, ऐसा सेम आप किसी भी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता बाय करना, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा इस तरह से। क्लिक करने के बाद बाय पे क्लिक करूँगा। बाय पे क्लिक करने के बाद इसे मैं स्किप कर दूँगा। स्किप करने के बाद ये इंटरफेस आ जाएगा। अब नीचे लिखा हुआ है कंटिन्यू, यहाँ हम क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ सेकंड का वेट करना है और जो पेमेंट के ऑप्शन है वो सब यहाँ शो हो जाएंगे। अब नीचे आप देखेंगे दोस्तों लिखा हुआ है ईएमआई, यहाँ आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद नीचे लिखा हुआ है ऑल ईएमआई ऑप्शन, यहाँ क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों वेट करेंगे कुछ सेकंड का और ये इंटरफेस आपके सामने आएगा। सबसे ऊपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है नो कॉस्ट ईएमआई, यहाँ क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपके सामने दोस्तों नीचे आ जाएगा बजाज फिनसर्व, ये आ गया, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला ऑप्शन आएगा, यहाँ आपको प्लान चॉइस करना है। अब यहाँ दो ऑप्शन आपके सामने आ रहे हैं ईएमआई के, एक आ रहा है दोस्तों तीन महीने का और एक आ रहा है छः महीने का। आप छः महीने ले सकते हैं या फिर तीन महीने के लिए भी आप स्मार्ट एग्जाम्पल के लिए मैं छः महीने सेलेक्ट कर लिया है। अब क्लिक करूँगा मैं चॉइस प्लान पे। यहाँ क्लिक करने के बाद अब दोस्तों करना क्या है हमें, हमारा जो कार्ड पे नंबर है दोस्तों वो यहाँ हमें एंटर करना है और प्लेस ऑर्डर पे क्लिक अगर प्लेस कर देना है। कितना आसान है दोस्तों ईएमआई कार्ड पे किसी प्रोडक्ट को यहाँ पर बाय करना। बजाज की मदद से बहुत ईजी तरीके से आप बाय कर सकते हैं, जैसे कि मैंने इस वीडियो में आपको दिखा दिया है। अगर आपको वॉशिंग मशीन बाय करनी वो भी आप इस तरह से करेंगे, फ्रिज बाय करना वो भी इस तरह से करेंगे, या फिर कोई भी प्रोडक्ट आप बाय कर रहे हैं ईएमआई पे वो इस तरह से कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आप सभी को बता दिया है। और हाँ दोस्तों, बजाज का जो इंस्टा ईएमआई कार्ड है ये तुरंत एक्टिवेट हो जाता है जब आप इसे यहाँ पर अप्लाई करते हैं। ये फीचर मुझे सबसे अच्छा लगा अभी के टाइम में इस कार्ड का। और इस कार्ड की मदद से आप कोई भी प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। आपको अगर अमेजोन पर शॉपिंग करनी है तो वो भी कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट पे करनी वो भी कर सकते हैं, विजय सेल्स पे कर सकते हैं, और भी बहुत सारे ऑप्शन दोस्तों आपके सामने आ गए जहां से आप शॉपिंग कर सकते हैं इस ईएमआई कार्ड की मदद से। यहाँ आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो मुझे comment करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को शेयर भी जरूर कर दें। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे फिर से किसी नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।